नमस्ते दोस्तों दे अलो किचन में आपका स्वागत है दोस्तों आज हमारी अलो किचन में राजस्थान की लोग प्री स्ट्रीट स्नेक्स बनने जा रहा है राजस्थानी मिर्ची वड़ा राजस्थानी मिर्ची वड़ा के साथ साथ इसे जोध पूरी मिर्ची वड़ा भी क जरू करते हैं, यहां मैंने मिर्ची वड़ा बनाने के लिए दोस्तों लिया है 5 उबले हुए मीडियम साइज के आलू, अब मैं इसे मसल दूंगी, मसल ने के लिए मैंने मैसर का यूज किया है, आपके पास मैसर ना हो तो आप इसे लोटे या ग्लास या कटोरी के पेंदी से में मिलाओंगी बारी कटा हुआ हरा धनिया, बारी कटा हुआ हरी मिर्च, फ्याज, मिर्ची की मात्र आप अपने अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं, अब इसमें मैं कुछ मसाला आड करूंगी, जैसे मैंने यहां पे लिया है 0.5 乐मिर्च, नेुसके लिया है फ्यर्मिर् मैं डाल रही हूँ एक चम्मच चाट मसाला उसके बाद थोड़ा सा जीरा पाउडर और स्वाद अनुसार नमक इन सभी चीजों को दोस्तों हमें अभी अच्छी तरह से जो है मिलाना है तो यहां मैंने मिलाने के लिए चम्मच का यूज किया है आप इसे अच्छी तरह से मिल अब थोड़ा सा अमचूर पाउडर अमचूर पाउडर से क्या होगा हमारा जो फिलिंग है बहुत ही चटकदार बनेगा और बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा दोस्तों आप अमचूर पाउडर इसमें मिला लीजिए उसके बाद मैंने देखिए अस मसालों को आलू में अच्छी तरह से मैंने मिला करके इस तरह से मैंने अपनी स्टाफिंग तयार कर ली अब हम चलिए बैटर तयार करते हैं बैटर तयार करने के लिए मैंने यहां पे एक कप जो है बेशन लिया है अब एक कप बेशन तो ले लिया है अब मिर्ची वड़ा हमारा उपर की कोटि और थोड़ी सी हिंग, हिंग हमारे पेट के लिए पहुत अच्छी होती है, तो मैंने ये थोड़ा सा ढाल दिया है, कलर के लिए थोड़ी सी हल दी, तीखा पन लगे, इसलिए थोड़ा सा लाल मीज पारडर, स्वाद अनुसार नमक, इस तरह से सभी मसालों को डालने के बाद मैंने यहाँ पे विस्कर का यूज किया है, और उसी तरह से मैं इसे मिला लोंगी, पानी को मैं एक साथ नहीं डालोंगी, थोड़ा-थोड़ा डाल करके हमें इसे फेटना है, और मिना इसमें कोई गुठली रहे, इसमें किसी प्रकार की गुठली न बने, इस तरह से हमें ուण बैटर जो है वो तैयार करना है, दोस्तो बैटर हमारा इस प्रिकार का अग्रों को अच्छी पर मिर्ची को कोट Troy गे तो मैं आपको व्यक्तर, और दुछा रहे हूं, देखेजंद बैटर अगर, हिड़ता है तो इसके मतलब समझने ожeles сейчас पर्फेक्ट बनकर तयार हुआ है यहां मैंने हरी मिर्च मोटी वाली हरी मिर्च लिया है जो पैरट ग्रीन कलर की होती है दोस्तों मार्केट में बहुत ही आसानी से ठंड किसी जम मिल जाती है तो यह थोड़ी कम तीखी होती है तो इस हिसाब से आप इसे अपने फिलिंग को तीखा ज्यादा कर सकते हैं तो हम मिर्ची को बीच में से कट करेंगे और कट करने की चेक कर लेंगे कि अंदर से मिर्ची कहीं सड़ी हो या खराब हो तूसे हम निकाल देंगे तीस तरह से मैंने मिर्ची को कट कर लिया है दोस्तों अब मैं इसमें जो स्टफिंग आलू की वह में इसमें भार दोंगी, दोस्तों हरी ज्य कि अच्छी में आपे उ κάνे बढ़ा सकते हैं तो लिजिये सारी प्रची कि भर करें ईसारी कि भर लेंगे तो उसके बाद मैं घयार पर कढ़ा दिया दिया गारमक 2020 अटuls हरा कि दो एग दोठों Duck तो थीक कर दिया थोड़ी सी क्योंकि मेरि कधाई थोड़ी छोटी है, आप जो है मीर्ची की रंठी बेगर कट कि इभी मना सकते हैं तो मिर्ची को मैंने बैटर में टिप किया, बैटर पूरी तरह से मीर्ची को कोट हो गया है तो अब हम एक एक करके मैं एक साथ में तीन तलूंगी क्योंकि मेरा कढ़ाई जो है बहुत ही छोटा है अगर बैटर पतला हो जाए आपका तो उसमें फिर से आप थोड़ा सा बेशन या चावल काटा मिला करके बैटर को ठीक कर सकते हैं घबडाने की बिल्कु होगा करारा बनेगा नहीं और जल्दी जल्दी यह लाल होके अंदर से मिर्ची कच्छी रह जाएगी इस तरह से हम मिर्चे वड़ा को हम तल लेंगे तो लीजिए हमारी मिर्ची दू है तीन मिर्ची मैंने एक साथ छोटी कढ़ाई में तल लिया है तो देखी मेरी मिर्ची के साथ सूखी लसुन चटनी है मेरे पास उससे मैंने इसे फैमली को खाने के लिए दिया है दोस्तों अगर चटनी आपके पास नहीं है तो आप इसे टोमेटो सॉस के साथ भी खा सकते हैं मैं आपको कट करके दिखाती हो बहुत ही टेस्टी बना हुआ है अंदर की स्टफि प्रेस करके सब्सक्राइब का बटन प्रेस कर दीजिए और बगल का बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिए ताकि मेरे नहीं नहीं वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुच सके